पूरे जम्मू एन कश्मीर में स्लीपर संद अभी तक बैठे हुए हैं आप कहां से रहें पीयोके से पीयोके में छे साथ जगाएं हैं आप उन जगाओं को दिनिक्स तन्रबूत करिए और उनको अक्रिपाई कर दिए जम्मू कश्मीर के कट्वा में सेना के वाहन पर हुए हमले में पांच जवान शहीद हो गए हैं वहीं पांच जवान घायल हैं जिनका इलाज चल रहा है बता देगी पाचों शहीद जवान उत्राखंड के रहने वाले हैं शहीद जवानों का पार्थिव शरीर आज देहरादून के जॉली ग्रॉंट हवाई अड़े पर पहुंचा। इस दोरान उत्राखंड के मुक्यमंत्री पुसकर शिंग धामी के साथ साथ भारतिय सेना के जवानों ने भी शहीद जवानों को आखिरी सलामी दी। बतादे की कल अचानक ही आतंकियों ने घात लगा कर भारतिय सेना के जवानों को निशाना बनाया। आतंकियों ने एक शाजिस के तहट पहले सेना के वाहन के टायर पर गुलियां बरसाई इसके बाद जवानों के ऊपर अदादूत फाइरिंग कर दी। इसके बाद हमारे जवानों नो भी अचानक हुए इस हमले का मुहतोर जवाब दिया, हलांकि इसके बाद कायर आतंकी वहां से भाग खड़े हुए, सुरच्चावल आतंकियों की तलाश में बड़े पैमाने पर शर्च आउपरेशन भी चला रहे हैं। इस समय मैं बड़नोटा के अलाके में हूँ, यहां पर आपको मैं दिखा रहा हूँ, यह वो आर्मी की गारी है, जिसको घात लगाकर कल आतक वादियों ने हमला किया था, आप देख सकते हैं, इस गारी के टायर पूरी तरह से यह पंक्चर कर दिये गिये थे, क्योंकि इनक इंबुश करना होता है, तो सबसे पहले यह टायर पर गोली चलाते हैं, ताकि गारी रुक जाए, उसके बाद यह आखिर आतक वादी हमला करते हैं, और कोशिश करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा कैजूल्टी इंफलेट कर सकें, आप देखे किस तरीके से हमारे बहादर जो है, शहीद हो जाते हैं, और पांच के करीब जख्मी हो जाते हैं, उसके बाद आर्मी और आतक वादियों के बीच में फारिंग होती है, यह आपको मैं दिखाता हूँ कि कितना घना जंगल का इलाका है, इस जंगल के इलाके से यहाँ पे नीचे आए हैं, और उसके आप देखिए, जो अंदर जितने भी लोग थे, उनको इन्होंने हमला करने की कोशिश किया, लेकिन हमारे जो बहादर जवानों ने वहाँ पे फाइरिंग किया हो सकता है, कैजूल्टी ज्यादा होती, लेकिन उसके बाद यहाँ पे थोड़ी देर तक एंकाउंटर चलते ह रहा, लेकिन उसके बाद से जो यह आतकवादी हैं, साथ के जो जंगल के लाखे हैं, वहाँ पे निकल कर भाग गये हैं बतादे कि जमू कश्मीर में बढ़ते आतंकी हमलों के बीच सेना भी बड़ी तयारी कर रही है, आतंकीों ने हाल ही में शर्धालियों से भरी बर्ष को निशाना बनाया था, वहीं आतंकी लगतार सेना को भी निशाना बनाने की शाजी सरच रहे हैं, आतंकीों कि इस कायरा के का बार्टर खुला हुआ है पाकिस्तान में भुकमरी है पाकिस्तान में लोग बाप को मारने को तयार है तो वहां पर क्या प्रॉबलम है वो तो आप जितना पैसा दीजियो आ जाएंगे सपोर्टिंग सेर्ट यहां पे है कश्वीर से लेकर कन्या कुमारी तक कोई ऐसी जगाएं है वो हमारी लाइट आर्टिल्री मीडियम आर्टिल्री हैवी आर्टिल्री अटैक हलिकॉप्टर्स मल्टी बैरल रॉकेट रॉंचर्स हरे के रेंज के अंदर में हैं आप उन जगाओं को डिजनिस तन्रबूत करिए और उनको उक्युपाई कर दिए एक बार पिछले कुछ महीनों में कश्मीर के साथ साथ जम्मू रीजेन में भी आतंकी हमलों में तेजी आई है दरसली आतंकी हमलों के पीछे पाकिस्तानी सेना और पाक खूपी आइजेंसी आईसाई का हाथ माना जा रहा है टाइमस नाउनो भारत डिज्टल की रिपोर्ट